इस कहानी के कल वाले भाग में आपने देखा कि कैसे कालू कौवा नीलो कौवी के पीछे पीछे फिरता है, उसे महीने भर का राशन ला कर देता है, उसके सारे काम करता है और घर में अपनी पत्नी गोरी को सूखे दाने खिलाता है। फिर जब कालू कौवा नीलो के लिए बेसन के लड्डू लेकर जाता है तो नीलो कौवी बहुत खुशी खुशी वो लड्डू खा लेती है। मैं फिर कल आऊँगी कालू जी आपका घर देखने। मैं भी तो देखूँ कालू का घर कितना बड़ा है। घर में तो उसकी पत्नी गोरी कौवी थी, इसलिए कालू कौवा डर जाता है।
इतनी भी क्या जल्दी है, फिर किसी दिन देख लेना मेरा घर कहाँ, वो तुम्हारा ही है।
मुझसे रहा नहीं जा रहा, मैं कल ही आऊँगी।
तो फिर दोपहर को आना, मैं घर में कुछ खास बनवाऊंगा आपके लिए।
मैंने अपनी माँ से बात करनी थी, नंबर मिलाया तो पता चला मेरे मोबाइल में बैलेंस ही नहीं है।
मेरे होते हुए तुम्हें बैलेंस की क्या चिंता, मैं जाते हुए पूरे पाँच सौ का करवा दूंगा।
आप भी सोच रहे होंगे जब से नीलो आई है काम पर काम ही बताए जा रही है।
सच बताऊं नीलो, मुझे तुमसे बात करके बहुत अच्छा लगता है।
तो फिर क्यों ना हम शादी कर लें।
पहले मुझे गोरी का कुछ करना होगा।
गोरी? कौन गोरी?
वो मैं भूल गया, गोरी मेरी नौकरानी का नाम है। मैं उससे कहूँगा कि कल आपके लिए स्वादिष्ट स्वादिष्ट भोजन बनाए। अब मैं जाता हूँ, मुझे अपनी नौकरानी के लिए समोसे भी लेकर जाने हैं, उसे समोसे बहुत पसंद हैं।
आप बहुत अच्छे कौवे हो, आप जैसा मैंने पहले कभी नहीं देखा। अपनी नौकरानी का कितना ख्याल रखते हो।
मैं तो ऐसा ही हूँ और आप भी बहुत सुंदर हो।
सब ऐसा ही कहते हैं, सब मुझे सुंदर कौवी सुंदर कौवी कहते थे दूसरे जंगल में।
कल क्या लाऊं मैं आपके खाने के लिए?
रात को फोन पर बताऊंगी।
मैं इंतजार करूंगा, आप फोन ना करना, मेरे पास फ्री का बैलेंस है, मैं खुद ही कॉल कर लूंगा।
फिर कालू कौवा वहाँ से उड़ता है।
कालू जी, मेरा बैलेंस ना भूल जाना, मैंने माँ से बात करनी है।
फिर कालू सीधा तोते के पास जाता है और तोते से नीलो के नंबर पर 500 का बैलेंस करवाता है।
ये नंबर ये नंबर तो नीलो कौवी का है, जो नहीं आई है इस जंगल में। तुम्हें कैसे पता चला मिट्ठू? वो मेरे पास कल बैलेंस करवाने आई थी। बहुत सुंदर है वो और बहुत तेज भी। ठीक है ठीक है, ऐसे नहीं कहते किसी के बारे में।
फिर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है।
शक्ल देखी है अपनी, मोटी चोंच वाला तोता, बहुत सुंदर है, जैसे मौसी लगती हो इसकी। मैं आज ही नीलो से कहूँगा कि किसी भी काम से बाहर ना जाए।
फिर कालू रास्ते से गोरी के लिए दो समोसे लेता है और घर चला जाता है।
Thank you Kalu जी, समोसे लाने के लिए, तुम बहुत अच्छे हो। बहुत स्वादिष्ट हैं, गरम गरम खा लो। क्या आपने कुछ खाया है? मुझे छोड़ो, तुम खा लो। ऐसा कैसे हो सकता है, मैं खाऊं और मेरा कालू मेरे मुंह की तरफ देखे, हम दोनों एक एक खा लेते हैं।
फिर गोरी और कालू दोनों एक एक समोसा खा लेते हैं। रात फिर से हो जाती है।
लालटेन बुझा दो गोरी, मुझे नींद आ रही है। थोड़ी देर बातें करते हैं कालू जी, इतनी भी क्या जल्दी है सोने की। मेरे सर में दर्द है। मैं दबा दूं क्या? नहीं नहीं, बस लालटेन बंद कर दो।
गोरी लालटेन बुझा देती है और अपना मुंह दूसरी तरफ करके सो जाती है।
वैसे इतनी भी बुरी नहीं है गोरी, एक समोसा खाकर इतनी खुश है जैसे कोई बड़ी चीज मिल गई हो।
फिर कालू आहिस्ता से गोरी की आंखों में देखता है।
सो गई, सो गई है।
ऐसा कहते हुए कालू नीलो कौवी का नंबर लगाता है।
बैलेंस करवाने का thanks. लो जी, thanks कैसा। और हाँ, फिर कभी उस मोटी चोंच वाले तोते की दुकान पर ना जाना बैलेंस करवाने, वो तुम्हें बुरी नजर से देखता है। अच्छा, मुझे भी लगा था वो मेरी तरफ घूरे जा रहा था जब कल मैं बैलेंस करवाने गई थी। तुम्हें सुंदर सुंदर कह रहा था।
अब आप है ना, मुझे क्या ज़रूरत ऐसे फजूल किस्म के पक्षियों के मुँह लगने की।
एक कबूतर भी रहता है, उससे भी बात नहीं करनी। चाचा चाचा कहते हैं हम उसे।
ना जी, मुझे क्या ज़रूरत अपने कालू को छोड़कर चाचा कबूतर से बातें करूँ। कालू जी, कल आप ना मेरी तरफ़ आना, मैं आऊँगी आपके घर।
तो फिर दोपहर को आना, दोपहर को।
ऐसे कालू कौवा सारी रात नीलो कौवी से बातें करता है। सुबह हो जाती है।
अब गोरी को कैसे घर से बाहर भेजूं? क्या करूं? अगर नीलो आ गई तो गोरी को सब पता चल जाएगा। हाँ, उपाय मिल गया, मिल गया उपाय। गोरी उठो, अभी तक सोई हो, जल्दी उठो।
कालू, क्या हुआ? क्या शोर मचा रखा है?
ये लो पैसे और जाकर कुछ शॉपिंग कर लो। कई दिनों से तुम शॉपिंग को नहीं गई हो।
कालू, क्या हुआ? कभी आज तक पहले तो नहीं कहा तुमने ऐसे। जब पैसे लिए लड़ लड़ कर ही लिए तुमसे।
अब बातें छोड़ो, जल्दी से पैसे लो और अपने लिए शॉपिंग कराओ। थोड़ा घूम फिर लेना बाज़ार में। वो चिड़िया बहन बुला रही थी, उससे भी मिलाना।
फिर गोरी कौवी पैसे लेकर घर से चली जाती है। थोड़ी देर बाद नीलो कौवी भी आ जाती है।
आप तो जल्दी ही आ गई हो, अभी तो मैंने कुछ बनवाया भी नहीं है आपके खाने के लिए।
मुझे थोड़ा काम बन गया था आपसे।
क्या काम नीलो?
मेरी सहेली की शादी है दूसरे जंगल, मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत थी।
कितने कितने पैसे आपको चाहिए नीलो?
आपके पास कितने हैं? बस दो दिन बाद मैं लौटा दूँगी।
तुम बताओ, ज़रूरत कितने पैसों से पूरी होगी?
एक लाख। रकम थोड़ी बड़ी है, डर गए ना, मैं लौटा दूँगी दो दिन बाद।
नहीं नहीं, मैं डरा तो नहीं हूँ। एक लाख की क्या बात है।
ऐसा कहते हुए कालू कौवा अलमारी से एक लाख निकालकर नीलो को दे देता है।
अब बैठो, चाय पीते हैं।
कालू जी, थोड़ी जल्दी है।
मैं चलूं आपके साथ?
नहीं, आप तैयारी करो, मैं कल वापस आ जाऊँगी और फिर हमें भी तो शादी करनी है।
अब तो मुझे कुछ ना कुछ करना ही होगा।
किसका?
तैयारी तैयारी और क्या।
वो ऐसे बातें कर रहे थे कि गोरी कौवी भी घर वापस आ जाती है, जिसे देखकर कालू बहुत डर जाता है। कालू, ये कौन है?
ये मेरी नौकरानी है, गोरी है नाम इसका।
अच्छा अच्छा, बताया था आपने इसका। कालू, ये कौन है? ये ये नीलो कवि है, नई आई है हमारे जंगल में। बहुत बड़ा घर है ना हमारा, ये हमारा घर देखने आई थी।
अब मैं चलती हूँ कालू जी। फिर नीलो कौवी वहाँ से चली जाती है। अभी शाम होने को थी जब जंगल में एक शोर मच जाता है।
लुट गए, हम लुट गए, वो कवि मेरा पाँच सौ लेकर भाग गई। मेरी दुकान पर आई, पूरे एक हज़ार का बैलेंस करवाया और कहा कि मैं पैसे घर भूल आई हूँ। यहाँ तो ताले लगे हुए हैं, ताले।
चिड़िया दौड़ी दौड़ी कालू कौवे के घर आती है। कालू कालू, वो कौवी नीलो पैसे लेकर भाग गई है कबूतर और तोते के।
क्या चिड़िया, ये तुम क्या कह रही हो?
जाकर देख लो, सब वहाँ बैठे रो रहे हैं।
नीलो, वो जो सुबह हमारे घर आई थी, कालू, कहीं तुमने तो उसे कुछ नहीं दे दिया?
ऐसा कहते हुए गोरी अलमारी खोलती है, वहाँ तो एक रुपया भी नहीं पड़ा था।
कालू, पैसे कहाँ हैं? यहाँ पैसे पड़े थे। चिड़िया कहाँ है? सब कहाँ हैं?
ऐसा कहते हुए कालू घर से भागता है। गोरी और चिड़िया भी कालू के पीछे उड़ती हैं। जब कालू नीलो के घर पहुँचता है तो वहाँ ताले लगे हुए थे।
मेरा किराया भी लेकर भाग गई और जाते जाते मुझसे सोने की अंगूठी भी ले गई। मुझसे पाँच सौ लिए थे।
गोरी और चिड़िया भी पहुँच जाती हैं।
कालू, मेरा तो एक हज़ार गया। कल तुम भी उसके नंबर पर बैलेंस करवाने आए थे। तुम्हें कितने का चूना लगा कर गई है वो नीलो कव्वी? गोरी, हम लुट गए, हम लुट गए। वो मुझसे एक लाख उधार ले गई है। हाय रे मेरी किस्मत, मेरा तो घर ही उजड़ गया। रुपया रुपया करके जमा किया था मैंने और वो चुड़ैल सब लूट कर ले गई।
ऐसे नीलो कौवी सबको चूना लगाकर भाग जाती है। तोता, कबूतर और बुलबुल रो रहे थे। कालू कौवे का तो दिल भी रो रहा था, क्योंकि कालू केवल लूटा ही नहीं था, वो कौवी तो उसके सपने भी तोड़ गई थी। प्यारे दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि नीलो कौवी कालू से कितने पैसे लेकर गई? हमें आपके जवाब का इंतजार रहेगा। अपने पति के मर जाने के बाद वो चिड़िया अपने छोटे से बेटे को साथ लेकर अपनी माँ के घर चली जाती है, क्योंकि उसे सर छुपाने के लिए छत चाहिए थी।
माँ के घर में उसका भाई तो उसका थोड़ा बहुत ख्याल रखता ही था, परंतु उसकी भाभी उसका वहाँ रहना पसंद ना करती। शायद कुदरत को यही स्वीकार था कि कुछ ही दिन बाद उसकी माँ बीमार हो जाती है और वो मर जाती है। माँ माँ, आप भी मुझे छोड़कर चली गई। माँ, आपके सहारे ही तो मैं ज़िंदा थी, अब मेरा क्या होगा? मनहूस, चुप कर जा। पहले अपने पति को खा लिया और अब इस घर में कदम रखते ही अपनी माँ को मार दिया। रोटी तो मिल रही है तुम्हें इस घर में, और तुम क्या चाहती हो?
अब छोड़ो टीना, जाने भी दो।
ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन गोरी कौवी उनके घर में आती है। आओ आओ गोरी, क्या लोगी, चाय या ठंडा? चाय ही पी लेती हूँ, मैं तो अफसोस करने आई थी, माँ जी का पता चला था। अब यहाँ बैठे बैठे हमारी तरफ़ क्या देखे जा रही हो? अपने बेटे को यहाँ बैठा कर जाओ और रसोई में मेरी सहेली के लिए एक कप चाय बना कर लाओ। मैं अभी ले आती हूँ चाय। रानो चिड़िया रसोई में चाय लेने चली जाती है। अब ये यहाँ कब तक रहेगी? न जाने कब तक। जब से पति मरा है तब से यहीं रहती है। पहले तो इसकी माँ इसे खर्चा दे दिया करती थी, अब तो सब हमें ही करना पड़ेगा। सहेली, तुम अपने पति से कहो कि अपने माता पिता की जायदाद अपने नाम लगवा ले, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में ये मनहूस अपना हिस्सा मांगने लगे। बात तो तुम्हारी ठीक है, और जायदाद अपने नाम लगवाने के बाद इसे यहाँ से भगा दूँगी। अब जब तक जायदाद अपने नाम नहीं लगवा लेते, इस मनहूस से थोड़ा प्यार से बात करना। ऐसी मासूम शक्ल वाली बड़ी होशियार होती हैं। भाभी, मैं एक कप आपके लिए भी ले आई हूँ। बैठो बैठो रानो, आप भी हमारे पास ही बैठ जाओ। ये मेरी सहेली है गोरी कव्वी, बता रही है कि कल ही ये अपना हिस्सा अपने भाइयों को देकर आई है। सभी बहनें अपना हिस्सा अपने भाइयों को ही देती हैं, मैंने भी ऐसा ही किया। और रानो, तुम तो रहती भी इसी घर में हो, आप भी अपने हिस्से की जायदाद अपने भाई के नाम ही लगवा दो। नहीं नहीं, हमारा कौन सा कुछ बांटा हुआ है, ये सब भाई और भाभी का ही तो है। फिर भी रानो, मैं भी यही सोच रही हूँ कि आज तुम्हारे भाई से बात करूँगी और ये काम भी कर ही लेते हैं। तुम्हें काहे की चिंता, इतना तो ख्याल रखते हैं तुम्हारे भाई तुम्हारा। इस काम में देर न करना। ऐसा कहते हुए गोरी कव्वी वहाँ से चली जाती है।
रात को जब टीना का पति घर आता है तो उसकी पत्नी टीना उससे कहती है, सुने जी, मैंने सोचा है रानो के हिस्से की जो जायदाद है वो आप अपने नाम ही लगवा लें।
ऐसी भी क्या जल्दी है, वो कौन सा हमसे अपना हिस्सा मांग रही है?
क्या पता कल मांग ले, और इसमें बुरा ही क्या है, मैंने भी तो अपना हिस्सा अपने भाइयों को ही दिया है।
तुम्हारे पास था ही क्या, एक घर ही तो था।
जो भी था, मैंने अपना हिस्सा अपने भाइयों को दे दिया। ऐसे अगले दिन रानो चिड़िया का भाई कुछ पेपर लेकर आता है और अपनी बहन से कहता है,
रानो, ये हमारी जायदाद के पेपर हैं, तुम्हारी भाभी चाहती है कि।
मुझे सब बता दिया था भाभी ने, आप बताएं कहाँ साइन करना है?
यहाँ और यहाँ।
और फिर ऐसे उसकी बहन उन जायदाद के पेपर्स पर अपने साइन कर देती है और उसका भाई खुशी खुशी वो पेपर्स लेकर चला जाता है। क्या तुम्हें इस बात का कोई दुख तो नहीं है कि तुमने अपना हिस्सा अपने भाई को दे दिया? नहीं नहीं भाभी, मैं तो आप दोनों को खुश देखना चाहती हूँ। तुम्हारे भाई बहुत अच्छे हैं, तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे बेटे को पाल रहे हैं और वो भी मुफ्त में। ये सुनकर रानो चिड़िया अपना सर झुका लेती है। कुक्कू के पापा जब बीमार हुए तो सारा पैसा उनके इलाज पर लग गया और हमने अपना घर भी बेच दिया। पता है, मुझे सब पता है। चलो, हमें भी तो घर में किसी काम वाले की जरूरत होती ही है। अच्छा है तुम घर के काम भी कर देती हो और तुम्हें रहने को जगह भी मिली हुई है। मैं थोड़ी सैर करने जा रही हूँ, मेरे आने तक घर की सफाई अच्छे से कर देना। हो सकता है शाम को मेरी एक सहेली आए। जी भाभी, मैं घर साफ कर दूंगी। टीना घूमने चली जाती है। उसकी सहेली गोरी कव्वी उसे मिलती है। क्या लगवा ली सारी जायदाद तुम्हारे पति ने अपने नाम? लगवा ली है, वो तो नहीं मान रहे थे, मैंने ही समझाया उन्हें। तो फिर कोई बहाना बनाकर निकालो उस मनहूस को अपने घर से। अब तुम्हें उससे क्या मतलब? घर का काम कर देती है और दो वक्त की रोटी खा लेती है, हमारा क्या लेती है? अभी तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, जब तुम्हारे अपने बच्चे होंगे तो फिर क्या करोगी तुम? ये बात तो तुम्हारी ठीक है, ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं। कैसे निकालूं उसे अपने घर से? ये काम तो बहुत आसान है। और फिर गोरी कव्वी टीना के कान में कोई बात बताती है, जिसे सुनकर टीना बहुत खुश हो जाती है। मेरी सहेली तो बहुत बड़ी शैतान है, मैं कल ही उसे घर से निकलवा दूंगी और वो भी उसके अपने ही भाई से। दूसरे रोज टीना अपने पति के कुछ रुपए उठाती है और रानो चिड़िया के बैग में डाल देती है। उस समय रानो चिड़िया अपने बेटे के साथ नदी पर गई हुई थी।
और जब उसका पति शाम को उससे अपने पैसे माँगता है तो वो संदूक खोलकर रोना शुरू कर देती है। पति जी पति जी, हम तो लुट गए। संदूक में तो एक रुपया भी नहीं है। ये पैसे कहाँ गए?
अभी कुछ दिन पहले ही तो मैंने अनाज बेचकर तुम्हें पाँच हज़ार रुपए लाकर दिए थे।
रानो, तुमने तो नहीं लिए यहाँ से पाँच हज़ार रुपए? नहीं नहीं भाभी, मुझे क्या पता। मैं तो अपने बेटे के लिए जूता लेने बाज़ार जा रही हूँ और मुझे माँ जी ने मरने से पहले पाँच सौ रुपए दिए थे, वही है मेरे पास। मुझे तो इस पर शक है, अगर आप कहें तो मैं तलाशी लूँ इस मनहूस के बैग की।
जरा देखो तो सही।
लाओ जरा, अपना ये बैग तो दो मुझे, शायद गलती से तुमने उठा लिए हों। ले ले भाभी, मैं कौन सा चोरनी हूँ। रानो की भाभी उसका बैग लेकर जैसे ही खोलती है तो रानो चिड़िया उसमें पाँच हज़ार रुपए देखकर हैरान हो जाती है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मैंने पैसे चोरी नहीं किए। अब हमें और उल्लू बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर तुमने पैसे चोरी नहीं किए तो क्या खुद चल के रुपए तुम्हारे बैग में चले गए?
मुझे रानो तुमसे ये उम्मीद ना थी। माँ के मरने के बाद मैंने सोचा था कि हमेशा तुम्हें अपने घर में रखूँगा।
भाई, ये घर मेरा भी तो है। वो तुमने हमारे नाम लगवा दिया हुआ है और अब इस घर में चोरों के लिए जगह नहीं है। जाओ निकलो इस घर से, मैं किसी चोर को अपने घर में नहीं रख सकती। भाई, मेरा विश्वास करें, मैंने कुछ नहीं किया, मैं चोर नहीं हूँ। मैं नहीं जानती ये रुपए मेरे बैग में कैसे आए। परंतु उसका भाई अपना मुँह दूसरी तरफ़ कर लेता है। सुन लिया जवाब अपने भाई का। कुछ बातें समझने की होती हैं, अगर समझदार हो तो निकल जाओ इस घर से। मैं समझ गई भाभी, मैं सब समझ गई। और भाई ये भी के आपने अपना मुँह दूसरी तरफ़ क्यों किया है? प्यारे दोस्तों, इस कहानी का अगला भाग देखने के लिए कल तक इंतज़ार करें और आपको ये वाला भाग कैसा लगा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, हमें इंतज़ार रहेगा।